Friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आप सभी लोगों को बोर्ड जो है, मतलब कि ये अंडरग्राउंड जो सीट होती है, मतलब अंडरग्राउंड बोर्ड जो लगा हुआ होता है, ये पावर का बोर्ड है सोलह एम्पियर का, ये सीट है इसकी, और ये इसमें आगे का इसका कवर है जिसमें कि देखिए क्रोम वगैरह भी लगा हुआ है। तो इस तरीके से देखिए ये बोर्ड बहुत ही अंदर चला गया। तो हुआ क्या इसमें दिक्कत कि ये जो सीट होती, जो इसके साथ में हमें किला मिलता है, मतलब कि नट स्क्रू मिलता है, वो एक इंच का होता है, तो वो यहाँ तक पहुँच नहीं पा रहा, तो इसमें टाइट नहीं हो पा रहे हैं। तो हमें करना क्या होगा, इसमें जब टाइट नहीं हो रहे हैं तो हमें बड़ा किला चाहिए। तो बड़े किले आपको किस तरीके के मिलेंगे, आपको क्या बोलना होगा, मतलब दुकान वाले से, तब वो देगा। तो आपको उनसे बोलना होगा कि आप हमें चाइना ब्लैक कलर वाला डेढ़ इंची दो इंची आप लंबाई के अनुसार ले लीजिए, तो आपको यही बोलना होगा। तो जैसे कि मैंने मैं आपको दिखा दूं, ये देखिए मैंने हर तरीके के आपको सैंपल के रूप में रखे हैं। ये देखिए डेढ़ इंची हैं, मतलब डेढ़ इंच के दो किले ये लिए मैंने, और ये है दो इंच के, और ये है ढाई इंच के, और एक इंच भी मिल जाएगा। वैसे एक इंची तो इसके साथ में ही आता, तो एक इंच का लेने का कोई मतलब नहीं है। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा गहराई हो गई, देखिए कितना मोटा प्लास्टर कर दिए हैं, मतलब कि ये थोड़ा दीवार इधर उधर रही होगी तो उन्होंने मिलाने की वजह से इसे थोड़ा अंदर कर दिया है। तो हुआ क्या कि इसमें कीला पहुँच नहीं रहा, मतलब स्क्रू पहुंच नहीं रहा है। तो स्क्रू पहुंचाने के लिए हमने ये स्क्रू को हमें यूज में लेना है, और यही स्क्रू इसमें टाइट भी होंगे। तो इस तरीके से ये सीट है, और इसमें देखिए दो इधर होल भी होते हैं, एक ये वाला और एक ये वाला, जो कि हमें लगाने के लिए होते हैं। तो इसमें आपको सिंपली इस तरीके से लंबाई को नापना है। ये देखिए ये ढाई इंच वाला कीला इसमें सेट बैठ रहा है। तो अब हमें इसमें ढाई इंच के दो कीले को लगा करके इसमें टाइट कर देना है। तो मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ जिससे कि आपके यहाँ भी अगर कोई दिक्कत ऐसी आती है तो आप भी उसे आसानी से मतलब बोर्ड को मतलब सीट को लगा सकें और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। तो आइए अब इसे मैंने स्क्रू को फंसा लिया है। देखिए यहाँ पे मैंने ब्लैक ब्लैक दो स्क्रू आपको देखने को मिल रहे हैं, और इस साइड अंदर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ इस तरीके से। ये देखिए इधर और इधर दोनों साइड स्क्रूओं को इस तरीके से आपको लगा लेनी है। इस तरीके से स्क्रू को लगाने के बाद आपको इसे टाइट कर देना है अच्छे से। और इसमें एक दिक्कत और भी है, वो आप समझ ही गए होंगे, नहीं समझे तो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें ये सीट है और ये देखिए ये बोल्ट है, मतलब कि स्क्रू है। जब हम इसे टाइट करेंगे तो इधर तो आराम से रुक जाएगा इस तरीके से, क्योंकि इधर दीवार है, इधर दीवार आराम से मिल रही है, उसे अंदर नहीं जाएगा। और इसमें क्या होगा, जब इधर तो टाइट होता है पर इसमें कहीं सपोर्ट हमें नहीं मिल रहा है। इधर भी देखिए इतना गैप है और इधर भी गैप है, केवल इधर सपोर्ट। तो हम इसे टाइट करेंगे तो ये इस तरीके से अंदर की तरफ टेपर टाइप हो जाएगा, मतलब कि ये तिरछा हो जाएगा। तो उससे होगा क्या, जब हम इसे लगाएंगे ये सीट भी हमारी नहीं लगेगी, मतलब कि फैंसी सीट जो क्रोम वाली सीट ये नहीं लगेगी और देखने में भी ये ख़राब लगेगा क्योंकि तिरछा हो जाएगा। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो उसके लिए आपको सिंपली दो लकड़ी के टुकड़े लेने होंगे, या फिर आप इसमें कोई लोहे की इस समय मतलब कि इस तरीके से कोई पत्ती लगा दीजिए, उससे भी हो जाएगा। पर इन, इन टुकड़ों से आपका काम ज़्यादा सही रहेगा। और पत्ती क्या होगी, बाहर निकली रहेगी, देखने में ख़राब लगेगी। और ये क्या होगा, ये अंदर साइड हम सेट कर देते हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। और देखने में भी कोई दिक्कत, मतलब कि ये अंदर रहेगा बाहर दिखेंगे नहीं, कोई मतलब ही नहीं है। तो इस तरीके से है। तो आइए बताते हैं। तो इस तरीके से आप देख ही पा रहे हैं, ये देखिए आप सिंगल भी लकड़ी लगा सकते हैं इस तरीके से, पर मैंने दो, ये जो पहले गुल्ली चलती थी ना लकड़ी वाली, वही है, तो मैंने एक पीछे लगा दी एक आगे। तो आगे यहाँ पे बड़ी हो रही थी, बराबर में नहीं आई, तो मैंने इसे काट दिया है और इसे सेट कर दिया। तो अब हम इसे मतलब इस बोर्ड को मतलब इन कीलों को इनमें लगाएंगे, उसके बाद इसे सेट करेंगे, फिर मैं आपको ये हो गया है सेट। मैंने इसे कर दिया टाइट और इसे भी कर दिया टाइट। ये अब अंदर इसलिए नहीं दबेगा क्योंकि पीछे लग गई है लकड़ी, और ये अब अंदर साइड नहीं दबेगा, हम चाहे इसे जितना भी टाइट कर दें। और ये जो प्ले रह जा रही है ये हमारे मतलब कि ये सीट की फॉल्ट नहीं है, ये है जब ये दी, दीवार बनी थी तब ये प्लास्टर बहुत दूर से कर दिए थे और उसके बाद ये हुई थी। चलो वो कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए अब हम इसे इस तरीके से देखिए एंकर लिखा हुआ है इधर, तो अब हम इसे सही डायरेक्शन में इस तरीके से सेट कर देंगे इसे। तो मैं पहले इसे सेट कर देता हूँ इस तरीके से। ये देखिए ये सेट हो चुकी है और बाकी का ये देखिए हमारा पावर बोर्ड अब चालू हो चुका है, लग गया है। तो अब ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे जो गैप बचा हुआ है इसमें मैं पुट्टी लगवा दूंगा इधर इधर, तो ये ये जो गैप है ये भी ख़त्म हो जाएगा और बोर्ड देखने में अच्छा भी लगेगा। तो उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल पहली बार है सब्सक्राइब करें। Thank you.